मैं Dr Subhankar Swain, consultant psychiatrist. आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में आप लोगों के साथ मैं बात करूंगा, वो होता है Neuroplasticity. Neuroplasticity एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है ब्रेन के लिए, दिमाग के लिए, साइकेट्री में, न्यूरोलॉजी में। आप इस वीडियो को अच्छे से सुनिए, समझिए। अगर इस वीडियो को आप सुन के समझते हैं और फॉलो करते हैं, लाइफ में आपके जो स्ट्रेस होते हैं उसे हैंडल करने की कैपेसिटी बहुत बढ़ जाएगी। आपको फ्यूचर में डिप्रेशन, एंग्जाइटी या डिमेंशिया, जो बुढ़ापे में भूलने की बीमारी होती है, उसके रिस्क बहुत ही कम हो जाते हैं। तो इस वीडियो को बहुत अच्छे से ध्यान से सुनिए। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ प्लास्टिसिटी क्या होता है। आप लोग तो सुने होंगे कि प्लास्टिक बहुत कॉमनली यूज होता है। जो प्लास्टिक होता है, जो लिक्विड स्टेट में होता है, जैसे कि पानी वाले स्टेट में रहता है, फैक्ट्री में रहता है, तभी हम वो प्लास्टिक सब्सटेंस को किसी भी मोल्ड में अगर हम डाल देते हैं, जैसे कि आप उसे बोतल शेप में भी कर सकते हैं, एक पेन के मोल्ड में डाल दिए तो पेन बन जाता है, टॉर्च के मोल्ड में डाल दिए तो एक टॉर्च बन जाएगा, बॉल शेप में भी हो सकता है, ग्लास शेप में भी हो सकता है। तो प्लास्टिक एक ऐसी चीज है जिसे हम किसी भी तरीके से मोल्ड कर सकते हैं, किसी भी रूप में हम उसे बदल सकते हैं। तो इसी प्रॉपर्टी का नाम होता है प्लास्टिसिटी। हमारा ब्रेन बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑर्गन है, बहुत ही मिस्टीरियस ऑर्गन है। जैसे मतलब प्लास्टिक के बारे में बात किए, प्लास्टिक चीज कुछ भी चीज में बदल सकता है, उसे प्लास्टिसिटी बोला जाता है। ब्रेन भी सिचुएशन के हिसाब से बदल सकता है और बदला जा सकता है। तो ब्रेन के इसी प्रॉपर्टी को Neuroplasticity बोला जाता है। जैसे एक पहला एग्जांपल मैं आपको लोगों को देता हूँ। एक बच्चा पैदा होता है, वो क्लीन स्लेट होता है, कोरा कागज होता है, कुछ नहीं जानते बच्चे। धीरे धीरे वो चीजें सीखते हैं, चलना सीखते हैं, एक भाषा सीखते हैं, लैंग्वेज सीखते हैं, स्पोर्ट्स एक्टिविटी खेलना सीखते हैं, पढ़ाई सीखते हैं। तो क्या होता है, जो ब्रेन के neurons होते हैं, neurons होते हैं ब्रेन के जो सेल्स, उनको neurons बोला जाता है। वो नए नए neurons बनते हैं। जो दो न्यूरॉन के बीच जो कनेक्शन होता है उसे सिनाप्सिस बोला जाता है, उसकी मात्रा बढ़ती है। और जो ब्रेन की जो सिग्नलिंग होता है, आप कुछ भी चीज प्रोसेस कर रहे हैं, सीख रहे हैं, जो सिग्नल जाता है दिमाग के अंदर, ब्रेन के अंदर, उसकी क्वालिटी भी बहुत इंप्रूव होती है। तो ये होता है Neuroplasticity. और एक एग्जांपल मैं आप लोगों को देता हूँ। आप, अ, यूपी में रहते हैं, आपकी जॉब लग गई बेंगलोर में, आप शिफ्ट हो गए कर्नाटका, बेंगलोर में शिफ्ट हो गए, आपको नए लोग मिले, आपका एक नया जॉब का environment मिल गया, आप लो-, नए लोगों के साथ बात कर रहे हैं, आप इंग्लिश में बात कर रहे हैं, बीच-बीच में जो ऑटो वाले से हैं उनसे कन्नड़ में धीरे-धीरे बातें कर रहे हैं, आपका इंटरेस्ट हुआ चलो कन्नड़ भी सीखते हैं, थोड़ा बहुत कन्नड़ भी सीखे।
और काम का प्रेशर आप फील कर रहे हैं, नई जगह जा रहे हैं, ऑब्वियसली काम का प्रेशर रहेगा, नए लोग हैं, प्रेशर फील कर रहे हैं, आपको स्ट्रेस हो रहा है, पर धीरे धीरे आपको मज़ा आने लगेगा, आप काम का एंजॉय कर पाएंगे, आप जो नई भाषा सीख रहे हैं उसका यूज़ करेंगे। तो ये जो प्रोसेस होता है ये Neuroplasticity के थ्रू होता है। जब एक नई भाषा आप सीखते हैं, नए neurons बनते हैं, जो neurons के बीच जो कनेक्शन होता है, सिनाप्स होता है, वो क्वालिटी अच्छी होती है, बढ़ती है। तो इसी प्रोसेस को Neuroplasticity बोला जाता है। ये जो Neuroplasticity होता है बहुत brain में बहुत वेरियस लेवल्स में होता है, जैसे कि सेल्यूलर लेवल में होता है, सिनाप्सेस में होता है, neurons में होता है, और एक होता है लार्ज स्केल कॉर्टिकल मैपिंग में। उसमें क्या होता है, सिनेप्टिक plasticity होता है, neurogenesis होता है, एक्सोनल स्प्राउटिंग होता है और डेंड्राइटिक अर्बोराइजेशन होता है। ये जो Neuroplasticity टॉपिक मेरा आप लोगों के साथ शेयर करने का मेन एम ये भी है कि बहुत सारे जो brain रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स हैं, उसको आप प्रिवेंट कर सकते हैं कुछ हद तक। और और अगर ट्रीटमेंट चल रहा है, अगर आपका डिप्रेशन या एंग्जाइटी, ओसीडी में या पीटीएसडी में ट्रीटमेंट चल रहा है, तो Neuroplasticity आपको brain की recovery बहुत जल्दी कराएगी, आप जल्दी ठीक होंगे और अगर मेडिसिन ठीक से ले रहे, कोर्स कंप्लीट हो रहा है, तो आप परमानेंट सॉल्यूशन भी निकाल सकते हैं इस सारी प्रॉब्लम्स का। कुछ पर्सन होते हैं, कुछ लोग होते हैं स्ट्रेस को बहुत अच्छे से हैंडल कर पाते हैं, कुछ पर्सन होते हैं स्ट्रेस को अच्छे से हैंडल नहीं कर पाते। अगर कुछ भी लाइफ में परेशानी हो तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, उनका स्ट्रेस बढ़ जाता है, एंग्जाइटी होती है, गुस्सा करते हैं, इरिटेबिलिटी, चिड़चिड़ापन, ये सब आता है। तो Neuroplasticity जिसका अच्छा है, जिसका brain जितना न्यूरोप्लास्टिक है, उसके कोपिंग स्किल्स उतने ही अच्छे होते हैं। स्ट्रेस में वो स्ट्रेस को हैंडल कर पाने की जो क्षमता होती है, जिसकी Neuroplasticity अच्छी होती है, उसके ज़्यादा होते हैं। तो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा कि Neuroplasticity जो है brain का, वो कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, कैसे आप इसको इम्प्रूव करें। पहला तरीका है जिससे आप Neuroplasticity बढ़ा सकते हैं, वो है physical exercise. Physical exercise आप लोगों को पता है कि physical health के लिए बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि हार्ट हेल्थ इंप्रूव करेगा, आपका sugar control, glycemic control improve करेगा, आपका लिपिड प्रोफाइल इंप्रूवमेंट होगा, अगर फैटी लीवर है उसको भी कम करेगा, लंग्स का क्वालिटी, लंग्स का जो ब्रीदिंग कैपेसिटी है उसको बढ़ाएगा। तो ये सब को छोड़ के एक्सरसाइज का रोल होता है neurogenesis में। Neurogenesis होता है brain के जो नए सेल्स होते हैं, neurons हैं, उनको बढ़ाएगा, उनका ग्रोथ कराएगा। एक्सरसाइज करने से इमीडिएटली एंडोर्फिन सिक्रेट होता है। एंडोर्फिन जब दिमाग में जाता है, आपको एक रिलैक्स फील होता है, स्ट्रेस कम होता है, खुशी मिलती है। ये हो गया शॉर्ट टर्म। और लॉन्ग टर्म में जो बीडीएनएफ सिक्रेट होता है एक्सरसाइज करने से, बीडीएनएफ होता है brain derived neurotrophic factor. BDNF जो हमारे जो ब्रेन के सेल्स हैं, neurons हैं, उनको अच्छे से बढ़ाता है, उनकी क्वालिटी बहुत इम्प्रूव करता है। जैसे कि आप देखिए, मतलब कोई पेड़ पौधा आप घर में लाए हैं तो आप बस उसको गमले में रख दिए हैं, कुछ उसका केयर नहीं कर रहे हैं, आप उसमें पानी ठीक से नहीं डाल रहे हैं, अच्छे से कंपोस्ट नहीं दे रहे हैं, फर्टिलाइजर नहीं दे रहे हैं, तो उसमें अच्छे फ्लावर्स नहीं आएंगे, उस पेड़ में अच्छे फ्रूट्स नहीं आएंगे। ऐसे ही आपके ब्रेन के ग्रोथ के लिए, सर्वाइवल के लिए एक्सरसाइज करना जरूरी है। जैसे कि फर्टिलाइजर होता है पेड़ पौधों के लिए, ऐसे बीडीएनएफ होता है हमारे दिमाग के लिए, हमारे ब्रेन के लिए। और एक टेक्निक है, दूसरा टेक्निक है मेंटल स्टिमुलेशन। मेंटल स्टिमुलेशन मतलब आप अपने आप को, अपने ब्रेन को एक्टिवेट कर रहे हैं। मतलब अगर आप बस इंस्टाग्राम में या यूट्यूब में बस रील स्क्रॉल कर रहे हैं और सोशल मीडिया में ज़्यादा एंगेज हो रहे हैं, तो उसमें आपका दिमाग ज़्यादा मेंटल स्टिमुलेशन नहीं होता है। किससे होता है? आप जब कुछ नया सीखेंगे, आप कुछ नया स्पोर्ट्स सीखे, जैसे कि आप कुछ क्रिकेट खेलना सीखे कि टेनिस खेलना सीखे, उसमें इम्प्रूव होगा। आप कुछ नया म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाना सीख रहे हैं, जैसे कि आप कोई तबला बजाना सीख रहे हैं, गिटार बजाना सीख रहे हैं, उकुलेले बजाना सीख रहे हैं, तो उसमें आपका दिमाग इम्प्रूव होगा। आप रोज अखबार पढ़ रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, कोई एडिटोरियल पढ़ रहे हैं, नया आर्टिकल कुछ पढ़ रहे हैं, तो उसमें आपका मेंटल स्टिमुलेशन होगा। आप पजल खेल रहे हैं, पजल सॉल्व कर रहे हैं, सुडोकू कर रहे हैं, उसमें भी आपका दिमाग का Neuroplasticity बढ़ेगा। अगर कुछ लोग जो बच्चों को दिया जाता है, लेगो एक आता है गेम, बच्चों का बहुत टाइम लगता है, क्रिएटिविटी लगती है, उसमें भी मेंटल स्टिमुलेशन होता है। Neuroplasticity में हेल्दी डाइट और स्लीप का भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है। हेल्दी डाइट मतलब आप फास्ट फूड अवॉइड करेंगे, जो शुगर की मात्रा है आपके डाइट में बहुत कम करेंगे, नील करेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा है। जो प्रोटीन क्वालिटी है, प्रोटीन कंटेंट उसको बढ़ाएंगे, कार्बोहाइड्रेट को थोड़ा लिमिटेड मात्रा में लेंगे, फाइबरी फाइबर डाइट में रहना ज़रूरी है, रोज़ सलाद खा सकते हैं, साग सब्जी खाना बहुत ज़रूरी है, ग्रीन वेजिटेबल्स खाना ज़रूरी है। और जो जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, जैसे कि फिश है, लिवर है, ये सब भी आप खा सकते हैं। तो एक बैलेंस्ड हेल्दी डाइट का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहता है। अच्छे क्वालिटी का स्लीप भी बहुत ज़रूरी है ब्रेन Neuroplasticity के लिए। लगभग दिन में सात से आठ या नौ घंटा सोना बहुत ही ज़रूरी है। जो स्लीप के वेरियस स्टेजेस होते हैं, एनआरईएम स्लीप होता है, आरईएम स्लीप होता है, दोनों ही स्टेज बहुत ही इम्पोर्टेंट है ब्रेन के लिए, memory के लिए और Neuroplasticity के लिए। और एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट रहता है mindfulness meditation. Mindfulness meditation important रहता है ब्रेन का इम्प्रूवमेंट के लिए या Neuroplasticity के लिए। देखिए, मतलब हमारे जीवन में ऐसे बहुत सारी चीज़ें चल रही है, हमारे दिमाग में घूमता रहता है। हम मतलब ऑफिस में क्या किए, कैसे पैसे कमाएंगे, घर को कैसे मैनेज करेंगे, बाहर कैसे घूमने जाएंगे, आज क्या खाएंगे, ये सब हमेशा कुछ ना कुछ दिमाग में घूमता रहता है, हमेशा हमारा दिमाग चलता रहता है।
तो इस सब चीज़ के लिए माइंडफुलनेस मेडिटेशन बहुत ही ज़रूरी रहता है। हर एक इंसान के लाइफ में एक ऐसा टाइम होना चाहिए, दिन में 15 से 20 मिनट, आधा घंटा, एक आप ऐसे स्टेट में जाएंगे जब आपका दिमाग पूरा ब्लैंक हो जाएगा, आपके दिमाग में कुछ थॉट्स नहीं आ रहे, ना ही नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, ना ही पॉजिटिव थॉट्स आ रहे हैं, आप पूरे शून्य हो जाते हैं उस टाइम। उसको माइंडफुलनेस मेडिटेशन बोला जाता है। ये बहुत ही ज़रूरी रहता है आपके ब्रेन के लिए। और दो चीज़ इंपॉर्टेंट है Neuroplasticity के लिए, वो होता है social interaction and stress management. बहुत टाइम ऐसा होता है हम अपने जीवन में व्यस्त हो गए हैं, बस काम में लगे रहते हैं, दिन भर काम करते हैं, आते हैं, खाते हैं, सो जाते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं। तो इस सब चीज़ों के लिए होता है सोशल इंटरेक्शन। एक जो फ्रेंड सर्कल रहता है उनसे आप रेगुलर टच में रहेंगे। आपका अगर कुछ एनजीओ के साथ कुछ लिंक है तो कुछ सोशल सर्विस कर सकते हैं, उसमें भी आपका स्टिमुलेशन रहेगा, अच्छा रहेगा। और स्ट्रेस मैनेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहली बात है कि आप जानेंगे कि स्ट्रेस किसी बात, किस बात का हो रहा है आपको स्ट्रेस। आपका जॉब का स्ट्रेस ज़्यादा हो रहा है, आपका फाइनेंशियल स्ट्रेस हो रहा है, आपका जो वाइफ के साथ या हस्बैंड के साथ या फैमिली मेंबर किसी के साथ अगर पर्सनल प्रॉब्लम हो रहा है उसी वजह से स्ट्रेस हो रहा है, तो पहले जानेंगे किसी वजह से, किस वजह से स्ट्रेस हो रहा है, फिर उसको एड्रेस करेंगे कि स्ट्रेस कैसे कम हो जाए। और इस चीज़ में जर्नलिंग बहुत ही हेल्प करता है। अगर आपके जो थॉट्स हैं उसको आप डायरी में रोज़ लिखेंगे तो धीरे-धीरे प्रॉपरली उसको एनालाइज कर पाएंगे। आप जानेंगे कि इस चीज़ का मुझे फ़र्क पड़ रहा है, इस चीज़ को हम चेंज कर सकते हैं, बदलाव कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं Neuroplasticity को इम्प्रूव करने के लिए।
न्यूरोटॉक्सिन्स होते हैं जो कि Neuroplasticity को ख़राब करते हैं, कम करेंगे। न्यूरोटॉक्सिन्स क्या होते हैं? जो आप नशा करते हैं, अल्कोहल है, बाकी ड्रग्स है, निकोटीन है, स्मोकिंग है, ये सब चीज़ें अगर आप करेंगे तो ब्रेन का जो recovery प्रोसेस होता है बहुत स्लो होता है और फ्यूचर में आपको डिप्रेशन होने के, एंग्जाइटी होने के या डिमेंशिया होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस वीडियो में आप जानें कि Neuroplasticity क्या होता है, हम कैसे Neuroplasticity को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ज़रूर इस वीडियो को फॉलो करें और अपने जो फ्रेंड्स फैमिली हैं उनके साथ भी शेयर करें, उनके लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल होगा। Thank you.